किसान साथियों नमस्कार, मैं पुरुषोत्तम कुमार आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में आपके अपने यूट्यूब चैनल किसानों की पाठशाला में। किसान साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपनी धान की फसल में कल्लों की संख्या को कैसे बढ़ाएँ, क्या क्या खाद एवं उर्वरक का उपयोग करें तथा कौन कौन सी दवाओं का इस्तेमाल करें जिससे कि हमारी धान की फसल में Tillring अच्छी हो। तो किसान साथियों, आज की जानकारी शुरू करने से पहले हम पिछली वीडियो के जिन किसान भाइयों के सवाल हैं उनके जवाब दिए देते हैं। पहला सवाल है विनोद यादव जी का कि नर्सरी जलने तथा गलने के क्या कारण हैं। किसान साथियों, धान की नर्सरी में गलन का मुख्य कारण नर्सरी में अधिक पानी भरा रहना होता है, जिससे कि पानी धूप में गर्म हो जाता है और पानी गर्म होने से हमारी जो नर्सरी में पौधे हैं वो गलना शुरू हो जाते हैं। कभी-कभी किसान साथियों, नर्सरी में अधिक नमी होने पर फंगस का भी अटैक हो जाता है। तो इस समस्या को ख़त्म करने के लिए आप कार्बेंडाजिम 12% प्लस मैंकोजेब तिरसठ परसेंट तथा इसके साथ स्ट्रेप्टोसाइक्लिन एक एंटीबायोटिक को मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। किसान साथियों, इस दवा से नर्सरी जलने की भी समस्या खत्म हो जाती है। तो किसान साथियों, आइए अब शुरू करते हैं आज की जानकारी। आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिनको अपनाकर आप अपनी धान की फसल में कल्लों की संख्या में वृद्धि कर सकते हैं। किसान साथियों, पहला उपाय है, हम अपनी धान की फसल में कल्लों की संख्या बढ़ाने के लिए उसमें पोषक तत्वों की उचित मात्रा प्रदान करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर धान की फसल में पोषक तत्वों की बात करें तो नाइट्रोजन तथा जिंक, इन दोनों पोषक तत्वों की कल्लों की संख्या में वृद्धि करने में अहम भूमिका होती है। नाइट्रोजन फसल की वानस्पतिक वृद्धि को बढ़ाता है। इसके लिए आप धान की रोपाई के 20 दिन बाद नाइट्रोजन तथा जिंक का छिड़काव कर सकते हैं। यदि आप ये छिड़काव करते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा।
इसके बाद किसान भाइयों, कल्ले बढ़ाने के लिए दूसरा उपाय है फसल में पाटा लगाना। यह सुनकर आपको अजीब सा ज़रूर लगा होगा, लेकिन किसान साथियों, पाटा लगाने का भी रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। इसके लिए आप धान की फसल में 35 से 40 दिन बाद लगभग 4-5 इंच खेत में पानी भरने के बाद एक बांस या लकड़ी का 10 से 15 किलो का एक टुकड़ा लेकर उसमें रस्सी बांधकर पूरे खेत में पाटा लगा सक देते हैं, जिससे हमें अपनी फसल में कल्लों की संख्या में वृद्धि देखने को मिलती है। इसके साथ साथ किसान साथियों, तीसरा जो उपाय है वह यह है कि हमें अपने खेत में हर समय पानी नहीं भरा रखना चाहिए। खेत को बीच बीच में पानी रहित कर देना चाहिए। इससे क्या होता है कि सूर्य की जो किरणें होती हैं किसान साथियों, वे सीधे ज़मीन पर पड़ती हैं, जिससे पौधों को सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। लेकिन किसान साथियों, इस बात का ध्यान रखें कि खेत इतना सूखा ना हो कि उसमें दरार पड़ जाए, इसलिए खेत में हल्की नमी बनाए रखना चाहिए। इसके अलावा चौथा जो उपाय है किसान भाइयों, आप two four D ethyl ester का स्प्रे कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि टू फोर डी तो एक खरपतवार नाशी है, लेकिन किसान भाइयों, ये खरपतवार नाशी होने के साथ साथ इसमें हार्मोन भी होता है जो पौधों को इनहिबिट करने का काम करता है। यदि हम इसकी अधिक मात्रा लगाते हैं तो यह खरपतवारों को नष्ट करता है, लेकिन इसका उपयोग अगर हम कम मात्रा में करते हैं तो यह पौधों की वृद्धि को रोकने का काम करता है और कल्लों की संख्या को बढ़ाने का काम भी करता है। इसकी मात्रा की बात करें तो किसान साथियों, आप इसे पाँच M L two four D ethyl ester को पंद्रह से बीस लीटर पानी में घोलकर स्प्रे करते हैं तो आपको अपनी धान की फसल में कल्लों की संख्या में वृद्धि देखने को मिलती है। तो इस प्रकार से उपाय करके आप अपनी धान की फसल में कल्लों की संख्या को बढ़ा सकते हैं। किसान साथियों, यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसानों के हित में शेयर करें और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें।